हर्दोई जन्पद के सांधी थाना क्षेत्र के बाग में चार दिन पूर्भ हुई हत्या का पुलिस ने किया खुलासा आरोपियों ने पैसे मांगने पर राम ओतार की हत्या की थी मृतक राम ओतार ने अपनी बुआ के लड़के बर्कोनों से मांग कर आरोपियों को 5,000 रुपय दिये थे जिसमें आरोपियों ने 5,000 की बजाए 5,500 रुपय देने की बात की थी आरोपी मनोजवर आजीव ने 3,000 रुपय वापस कर दिये थे जिसमें मृतक के 2,150 रुपय बाकी थे मृतक राम ओतार ने जब अपने उधार के पैसे मांगे तो खुनस में आकर आरोपियों ने मौत के घाट उतार दिया हत्या की वारदात वाले दिन आरोपी रानी बाग गए तो मृतक राम ओतार ने अपने उधारी के पैसे मांगे इसी बात से नाराज आरोपियों राजीव वा मनोज ने कहा कि ये बार-बार पैसा मांगता है इसे मार दो, फिर राजीव वा मनोज ने डंडे वहींट से सिर्क उचकर राम ओतार की हत्या कर दी और हत्या में प्रयोग ताला कतल डंडा वहींट छाडियों में फेट कर फरार हो गए मुख्बिर की सूचना पर पुलिस ने सांडी तालाग के पास से दोनों नाम जद आरोपियों को गिरफतार किया है और आरोपियों की निशान देही पर सांडी पुलिस ने हत्या में प्रयोग डंडा वहींग बरामत कर ली है ASP पूर्वी अनिल कुमार यादव वसियो बिल्ग्राम के कुशल निर्देशन में फिलिस ने घटना का खुलासा किया है ASP राजेश द्विवेदी में घटना का खुलासा करते हुए आरोपियों को जेल भीज दिया है ASP राज से चार दिन पहले ठारा साणी में एक बाग में राम अवतार कश्चप नाम प्रती की डेड़ वाडी बरावन हुई थी उसके सर पर गहरी चोट लगी थी इस सम्मन में उसके दो जानने वाले राजीव और मुनोज पनांजब किये गए थे जो कि फराग थे तरलाथ में दोनों को ग्रतार किया गया है और उनने बताया कि पैसे के लिंदेन को लेकर के कुछ पैसे राह उतार के बकायत हैं लों के उफर बार बार मांगने पर इन लोगों ने जो है मिलकर उसकी लाठी डंडे से और इंट से पुचल कर अत्या कर दिया और फिर यह कर पास में शिभा करके भाग रहे थे